Welcome friends, आप सभी का स्वागत है SSC exam preparation में। इस वीडियो में हम 100 GK Questions को देखेंगे जिनके एग्जाम्स में आने की चांसेस सबसे ज़्यादा है। ये वीडियो दो तीन पार्ट्स में होगी, तो प्लीज़ जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक वो सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक करें और अपने सजेशंस हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है, सबसे बड़ी आंखें किस स्तनधारी प्राणी की होती है? तो हिरन की। नेक्स्ट है, आज कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन में सर्वाधिक योगदान करने वाला देश कौन सा है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित में से किस उद्योग में अभ्रक कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त होता है? तो विद्युत के उद्योग में। नेक्स्ट है, विद्युत प्रेस का आविष्कार किसने किया था? तो विद्युत प्रेस का आविष्कार हेनरी सीले ने किया था। नेक्स्ट है question number five, press pressure cooker में जल्दी खाना पक जाता है क्योंकि प्रेशर कुकर में जल्दी खाना पकता है क्योंकि प्रेशर कुकर के अंदर दाब अधिक होता है। नेक्स्ट है, दाब बढ़ाने पर जल का क्वथनांक क्या होता है? तो दाब बढ़ाने पर जल का क्वथनांक बढ़ता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन, प्रत्येक क्रिया के बराबर व विपरीत दिशा में एक प्रतिक्रिया होती है, यह न्यूटन का कौन सा नियम है? तो यह न्यूटन का तीसरा नियम है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट, तांबा कॉपर का शत्रु तत्व है। तो तांबा यानी कि कॉपर का शत्रु तत्व कौन है? तो तांबा का शत्रु तत्व है गंधक। नेक्स्ट है, उगते व डूबते समय सूर्य लाल प्रतीत होता है क्योंकि उगते व डूबते समय सूर्य लाल प्रतीत होता है क्योंकि लाल रंग का प्रकीर्णन सबसे कम होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेन, रेडियो एक्टिविता की खोज किसने की थी? तो रेडियो एक्टिविता की खोज हेनरी बेकरल ने की थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अलेवन, दो समतल दर्पण एक दूसरे से साठ डिग्री के कोण पर झुके हैं, इनके बीच रखी एक गेंद के बने प्रतिबिंबों की संख्या कितनी होगी? तो इन दो समतल दर्पण अगर एक दूसरे से साठ डिग्री के कोण पर झुके होते हैं तो इनके बीच रखी कोई गेंद का प्रतिबिंब पाँच होंगी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, पानी के अंदर हवा का एक बुलबुला किस तरह बर्ताव करता है? तो पानी के अंदर हवा का एक बुलबुला एक अवतल लेंस की तरह बर्ताव करता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, इकाइयों की समस्त व्यवस्थाओं में किस इकाई की मात्रा समान होती है? तो विशिष्ट गुरुत्व। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, यदि कोई मनुष्य समतल दर्पण की ओर चार मीटर पर सेकंड की चाल से आ रहा है तो दर्पण में मनुष्य का प्रतिबिंब किस चाल से आता हुआ प्रतीत होगा? <clears throat> तो यदि कोई मनुष्य समतल दर्पण की ओर चार मीटर पर सेकंड की चाल से आएगा तो दर्पण में मनुष्य का प्रतिबिंब आठ मीटर पर सेकेंड की चाल से आता हुआ प्रतीत होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, कारों, ट्रकों और बसों में ड्राइवर की सीट के बगल में कौन सा दर्पण लगा होता है? तो उत्तल दर्पण। नेक्स्ट है, ऐसे तत्व जिनमें धातु और अधातु दोनों के गुण पाए जाते हैं वे क्या कहलाते हैं? तो वैसे तत्व जिनमें धातु और अधातु दोनों के गुण पाए जाते हैं वे उपधातु कहलाते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन, वनस्पति विज्ञान के जनक कौन है? तो वनस्पति विज्ञान के जनक थियोफ्रेस्टस है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एटीन, निम्नलिखित में से किसमें ध्वनि की चाल सबसे अधिक होगी? तो इस्पात में। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, एक व्यक्ति घूमते हुए स्टूल पर बाहें फैलाए खड़ा है, एकाएक वह बाहें सिकोड़ लेता है तो स्टूल का कोणीय वेग क्या होगा? तो बढ़ जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, चंद्रमा पर एक बम विस्फोट होता है, इसकी आवाज़ पृथ्वी पर क्या होगी? तो चंद्रमा पर अगर बम विस्फोट होगा तो इसकी आवाज़ पृथ्वी पर सुनाई नहीं देगी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, चंद्रमा पर वायुमंडल न होने का क्या कारण है? तो चंद्रमा पर वायुमंडल न होने का कारण पलायन वेग है। नेक्स्ट है, यदि किसी सरल लोलक की लंबाई चार परसेंट बढ़ा दी जाए तो उसका आवर्तकाल क्या होगा? तो यदि किसी सरल लोलक की लंबाई चार परसेंट बढ़ा दी जाए तो उसका आवर्तकाल दो परसेंट बढ़ जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, एक लड़की झूला झूल रही है, उसके पास एक अन्य लड़की आकर बैठ जाती है तो झूले का आवर्तकाल क्या होगा? तो अगर एक लड़की झूला झूल रही है उसके पास एक और लड़की आकर बैठ जाएगी तो उसका आवर्तकाल अपर झूले का आवर्तकाल अपरिवर्तित रहेगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, हम रेडियो की घुंडी घुमाकर विभिन्न स्टेशनों के प्रोग्राम सुनते हैं, यह कैसे संभव है? तो हम रेडियो की घुंडी घुमाकर विभिन्न स्टेशनों के प्रोग्राम सुनते हैं, यह संभव है अनुनाद के कारण। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, वेंचुरी मीटर से क्या ज्ञात करते हैं? तो वेंचुरी मीटर से जल के प्रवाह की दर ज्ञात करते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। ऐसे ही और भी Gk के क्वेश्चंस के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम जो भी अपलोड करें उसके आपको अपडेट्स मिलते रहें। Then bye and take care.